साथियों नमस्कार, TEACHERSHIP में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, आप सभी शिक्षक बनने जा रहे हैं, इसलिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। न सिर्फ एग्जाम के दृष्टि से अपितु एक शिक्षक, नागरिक व अभिभावक के रूप में इस RTE Act 2009 का जानकारी होना बहुत ही आवश्यक है, जो पूरी जानकारी इस वीडियो में उपलब्ध है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 पूरा नाम है निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009। लागू क्यों किया गया, क्यों आवश्यक हुआ, तो जान लीजिए। 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देना सुनिश्चित करना, मौलिक अधिकारों का व्यवहारिक क्रियान्वयन सुनिश्चित करना और 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को निजी स्कूलों में निःशुल्क शिक्षा प्रदान करने के लिए यह अधिनियम लागू किया गया। आगे देखते हैं, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का ऐतिहासिक पृष्ठभूमि भी जान लेते हैं कि सबसे पहले सबसे पहले इस अधिनियम को पारित करने वाला जो देश है, याद रखिएगा, 1870 में इंग्लैंड निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा को लागू करने वाला विश्व का पहला देश बना। आगे भी याद रखिएगा, इसकी पहल भारत में भी किया गया। तो 1906 में बड़ौदा रियासत के शासक सयाजीराव गायकवाड़ ने अपनी रियासत में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का आयोजन किया। यह भारत में पहला प्रयास था। और भी जान लीजिए दोस्तों, 1910 ईस्वी में गोपाल कृष्ण गोखले ने संपूर्ण भारत में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा लागू करने की बात कही, जिसे अंग्रेजों ने अस्वीकार कर दिया। आगे देखते हैं, यह अधिनियम किस संशोधन के तहत आया, तो याद रखिएगा ये पूछा जाता है दोस्तों, कई बार आ चुका है। छियासीवां संशोधन, संविधान संशोधन 1 दिसंबर 2002 को यह जो है छियासीवां संशोधन के तहत आया, जिसमें यह 1 दिसंबर 2002 को इसका कॉन्सेप्ट रखा गया, जिसमें प्राथमिक शिक्षा को मूल अधिकार व मूल कर्तव्य का दर्जा दिया गया। आगे भी जानते हैं, उद्देश्य 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की उपलब्धता सुनिश्चित करना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, गौरतलब है कि प्राथमिक शिक्षा अनुच्छेद 21 ए में एक मूल अधिकार है। याद रखिएगा दोस्तों, प्राथमिक शिक्षा जो है इस संशोधन के तहत अनुच्छेद 21 ए में एक मूल अधिकार है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। और अनुच्छेद इक्यावन ए में एक मूल कर्तव्य है, मौलिक अधिकार कह सकते हैं, मूल अधिकार। और इक्यावन ए में मूल कर्तव्य है। याद रखिएगा दोस्तों, इक्कीस ए में मूल अधिकार और इक्यावन ए में एक मूल कर्तव्य है। आगे बढ़ते हैं, निःशुल्क एवं बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 के तहत बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने वाला भारत विश्व का 135वां देश बना। ये भी याद रखिएगा दोस्तों, पूछा जा चुका है भारत कौन से नंबर का देश बना जब शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू किया गया, तो याद रखिएगा 135वां देश। अब आगे जानते हैं RTE Act कब पारित किया गया। तो RTE Act जो है 20 जुलाई 2009 को विधेयक राज्यसभा में प्रस्तुत किया गया। 4 अगस्त 2009 को विधेयक लोकसभा में प्रस्तुत किया गया और 26 अगस्त 2009 को तत्कालीन राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल ने विधेयक पर हस्ताक्षर किए। अर्थात आगे चल के यह जो है, यह एक्ट 1 अप्रैल 2010 को निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम संपूर्ण भारत में लागू हुआ, जम्मू कश्मीर और राजस्थान को छोड़कर। याद रखिएगा दोस्तों, बहुत से आपको जानकारी में बहुत जगह सिर्फ जम्मू कश्मीर को छोड़कर लिखा रहता है, लेकिन याद रखिएगा जम्मू कश्मीर और राजस्थान दोनों को छोड़कर पूरे देश में 1 अप्रैल 2010 को लागू हुआ था। याद रखिएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है 1 अप्रैल 2010। आगे बढ़ते हैं, 29 मार्च 2011 को राजस्थान विधानसभा ने आवश्यक संशोधन करके पारित किया और 1 अप्रैल 2011 को अर्थात पूरे एक साल बाद राजस्थान में निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम लागू हुआ। ये भी पूछा जा सकता है राजस्थान में कब लागू हुआ, तो 1 अप्रैल 2011 को लागू किया, याद रखिएगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, धार्मिक, यहाँ पर नोट करने वाली बात है, धार्मिक शिक्षण संस्थानों, मदरसों तथा ईसाई मिशनरियों के लिए आरटीई लागू नहीं होता। तो किनके लिए लागू नहीं होता वो भी याद रखिएगा दोस्तों, मदरसों के लिए, धार्मिक शिक्षण संस्थानों के लिए, जो अलग-अलग धर्मों के द्वारा जो शिक्षण संस्थान होगा वहाँ के लिए, और ईसाई मिशनरियों के लिए यह जो है आरटीई नियम जो है लागू नहीं होता। अब आगे बढ़ते हैं, RTE Act की संरचना। तो RTE Act में 7 अध्याय, 38 धाराएं व एक अनुसूची है। याद रखिएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 7 अध्याय, कितने अध्याय RTE Act में पूछा जाएगा तो 7 अध्याय, और कितने धाराएं हैं तो 38 धाराएं, और अनुसूची भी पूछा जाता है कितने अनुसूची, तो एक अनुसूची, 7, 38 और 1। 7 क्या है अध्याय, 38 क्या है धाराएं, और 1 है अनुसूची, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अब 38 धाराएं में से जो मुख्य मुख्य धाराएं हैं जिन्हें याद रखना बहुत ही ज़रूरी है वो हम देखेंगे दोस्तों। सबसे पहले तो हम जान लेते हैं धारा एक में क्या है। तो धारा एक में आरटीई एक्ट का विस्तृत उल्लेख है, इसका जो लेख है उसका विस्तृत उल्लेख है धारा एक में। और धारा दो में आरटीई एक्ट की शब्दावली का उल्लेख है। आगे हम देखते हैं धारा तीन में समुचित सरकार का दायित्व है कि वह निःशुल्क शिक्षा का आयोजन करे और यह बालक का अधिकार होगा। तो धारा तीन में सरकार का दायित्व याद रखिएगा, किस धारा में सरकार का दायित्व बनता है कि निःशुल्क शिक्षा का आयोजन करें, तो निश्चित रूप से वह धारा तीन होगा। और आगे हम बढ़ते हैं, सरकार का दायित्व जब पूछा जाएगा तो धारा तीन होगा दोस्तों, याद रखिएगा। धारा चार में यदि कोई बालक शिक्षा की मुख्य धारा से हट जाए तो स्थानीय प्रशासन, विद्यालय प्रशासन व स्थानीय अभिभावक समुचित व समन्वित प्रयास करते हुए बालक को मुख्य धारा में जोड़ने का प्रयास करें तथा बालक को आयु वर्ग के अनुसार प्रवेश दिया जाए। धारा चार के तहत सभी बच्चों को याद रखिएगा दोस्तों, इस जो भी पढ़ाई छोड़ देते हैं या पढ़ाई के किसी कारणवश वो पढ़ाई छोड़ देते हैं या मुख्य धारा से हट जाते हैं तो उसे सभी का स्थानीय प्रशासन, विद्यालय प्रशासन, विद्यालय प्रशासन में पूरे शिक्षक और जो भी वहाँ कर्मचारी है वो सब आ जाएंगे, स्थानीय अभिभावक और समन्वित स्थानीय अभिभावक सभी के द्वारा बालक को पढ़ाई से जोड़ने के लिए प्रयास की करना है। ये धारा चार के तहत कहा गया, ये जिम्मेदारी होगी इन सभी का। आगे बढ़ेंगे, धारा पाँच, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, दूसरे स्कूल में ट्रांसफ़र का अधिकार। याद रखिएगा दोस्तों, इस धारा पाँच के तहत बच्चों को किसी भी स्कूल में ट्रांसफ़र करवाने का या किसी भी विद्यालय में पढ़ने का अधिकार है और उस विद्यालय के प्रधान पाठक के द्वारा टीसी, सीसी जो भी आवश्यक दस्तावेज रहेगा उन्हें देना पड़ेगा। प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण करने तक यदि कोई बालक अपने विद्यालय का स्थानांतरण करता है तो विद्यालय स्थानांतरण के साथ बालक के सभी अधिकारों को स्वतः ही स्थानांतरण हो जाता है। याद रखिएगा, धारा पाँच के तहत स्थानांतरण का अधिकार होगा बच्चों का। आगे बढ़ते हैं, धारा आठ के बारे में जानते हैं। धारा आठ ये है दोस्तों, सरकार का दायित्व है कि वह संपूर्ण अधिनियम लागू करे। तो सरकार का दायित्व यहाँ पर संपूर्ण अधिनियम लागू करने का दायित्व धारा आठ के तहत। धारा नौ में समुचित सरकार के अधिकारी वर्ग के अधिकार एवं दायित्वों का उल्लेख है। आगे बढ़ते हैं, धारा दस भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, माता पिता के अधिकार एवं दायित्व। माता माता पिता के अपने बच्चों के प्रति क्या अधिकार रहेगा स्कूल से या जो शिक्षा शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत माता पिता के क्या अधिकार होंगे और उनके दायित्व भी क्या होंगे, उसका जो धारा दस में उल्लेख है, याद रखिएगा। धारा दस जो है माता पिता के अधिकार और दायित्व पर फोकस करती है। आगे देखते हैं दोस्तों, धारा ग्यारह में बोला गया है कि एक से पाँच वर्ष आयु वर्ग के बचपन के देखभाल की जिम्मेदारी सरकार की होगी। याद रखिएगा, एक से पाँच वर्ष तक के आयु के बच्चों की देखभाल की जानकारी पूरी सरकार की होगी। आगे बढ़ते हैं, धारा बारह में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आरटी 2009 के अनुसार प्राइवेट या निजी स्कूलों में कितने प्रतिशत सीटें गरीब विद्यार्थियों के लिए आरक्षित रिजर्वेशन होती है, अगर पूछा जाता है तो याद रखिएगा 25 परसेंट होती है। याद रखिएगा दोस्तों 25 परसेंट। और जब कोई प्राइवेट या निजी स्कूल उस बच्चे का, गरीब बच्चे का आरक्षण के तहत या आरटीई के तहत 25 परसेंट बच्चों का समावेश करते हैं, एडमिशन लेते हैं, तो उनका दायित्व ये हो जाता है कि ऐसे बच्चों को सफल समावेशन के लिए एक टीचर को साम्यता, इक्वालिटी मतलब सभी को समान दर्जा देना है, जो फीस देकर पढ़ रहे हैं उनको भी और जो आरटीई के तहत एडमिशन हुआ है उनको भी। तो साम्यता पर आधारित पेडागॉजी का यूज करना चाहिए, किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। ये भी आरटी आरटी के एक्ट बारह के तहत आ जाएगा दोस्तों। तो याद रखिएगा ये दोनों चीज़ बहुत ही इम्पोर्टेंट है धारा बारह में। अब देखते हैं धारा तेरह में क्या कहा गया है। इसके अनुसार प्रवेश के समय किसी भी प्रकार का प्रवेश शुल्क तथा शिक्षण शुल्क नहीं लिया जाएगा। No capitation fees and screening procedure for admission. प्रति व्यक्ति फीस लेने पर शुल्क का जुर्माना पेनाल्टी देना होगा। याद रखिएगा, कोई शिक्षक यदि एडमिशन के तौर पर शुल्क लेता है तो उन्हें पेनाल्टी देना पड़ेगा फिर। तो याद रखिएगा दोस्तों, किसी प्रकार का शुल्क या शिक्षण शुल्क नहीं लिया जाएगा धारा तेरह के तहत। तो धारा चौदह के तहत देखते हैं, किसी बालक के पास एज प्रूफ न होने की स्थिति में विद्यालय में प्रवेश लेने से इनकार नहीं किया जा सकता। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। धारा चौदह के तहत किसी भी बालक का यदि एज प्रूफ, जन्म प्रमाण पत्र या एन तेन जो भी लगता है आवश्यक दस्तावेज नहीं होने पर भी विद्यालय में प्रवेश लेने का अधिकार है, नहीं लेते हैं तो उन पर कार्रवाई होगी धारा चौदह के तहत। आगे देखते हैं धारा पंद्रह, नो डेनियल ऑफ एडमिशन। बच्चों को हर हाल में एडमिशन दिया जाएगा, चाहे वह शैक्षणिक वर्ष के आरंभ में हो या बीच में हो। ये भी धारा पंद्रह के तहत याद रखिएगा।
कभी भी बच्चों को एडमिशन देने का अधिकार है, चाहे वह एडमिशन के प्रारंभ में हो या बीच में, एडमिशन देना ही है धारा 15 के तहत, याद रखिएगा। धारा 16 के तहत है दोस्तों, स्टूडेंट को न तो क्लास में फेल किया जाएगा और न ही विद्यालय से निकाला जाएगा। फेल करने का भी अधिकार शिक्षक के पास नहीं है दोस्तों, धारा 16 के तहत, याद रखिएगा, और न ही विद्यालय से निकाल सकते हैं किसी भी कारणवश से, धारा 16 के तहत। धारा 17 के तहत है, बालक का शारीरिक व मानसिक शोषण नहीं किया जाएगा। याद रखिएगा, धारा 17 के तहत किसी भी बालक का शारीरिक या मानसिक शोषण नहीं किया जाएगा। आगे देखते हैं, धारा 21 बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एसएमसी का गठन करना धारा 21 में है। ये पूछा जा सकता है कि RTE Act को के कौन से एक्ट के तहत प्रत्येक विद्यालय में स्कूल मैनेजमेंट कमेटी का गठन किया जाना है या करना अनिवार्य है, तो धारा 21 के तहत याद रखिएगा एसएमसी का गठन किया जाना है। आगे बढ़ते हैं, धारा 22 में स्कूल मैनेजमेंट कमेटी विद्यालय विकास योजना का निर्माण करेगी। स्कूल जो एसएमसी होगा उसे विद्यालय में क्या करवाना है, जो भी गतिविधि करवाना है विद्यालय के लिए, विकास योजना जो भी करवाना है वो एसएमसी करेगी, तो एसएमसी का यह कार्य रहेगा। आगे देखते हैं धारा 23 के तहत, धारा 23 में शिक्षा के अधिकार, शिक्षक के अधिकार व योग्यता है। याद रखिएगा दोस्तों, टीचर के अधिकार व योग्यता के लिए धारा 23 है, शिक्षक के क्या क्या अधिकार हो सकते हैं, क्या क्या योग्यता। और धारा 24 में शिक्षक के दायित्व कि उन्हें समय में उपस्थित होना है, किन किन रूल रेगुलेशन का पालन करना है, ये पूरा डिटेल धारा 24 में है शिक्षक के दायित्व। याद रखिएगा दोस्तों, ये भी पूछा जा सकता है कि किस आरटीई की आरटीई की किस धारा के तहत शिक्षक के दायित्व को समझाया गया है, तो धारा 24 के तहत। अब आगे देखते हैं धारा 24 में छात्र शिक्षक अनुपात, टीचर स्टूडेंट रेशियो, कितने बच्चे में कितने टीचर कितने टीचर रहेंगे, कितने, तो इसे बोलते हैं बच्चों के हिसाब से टीचर का जो मतलब टीचर की व्यवस्था की जाएगी उसका अनुपात को छात्र शिक्षक छात्र छात्र शिक्षक अनुपात कहते हैं दोस्तों, याद रखिएगा टीचर स्टूडेंट रेशियो। तो यह जो है आरटी 2009 के अनुसार प्राथमिक कक्षाओं में छात्र एवं शिक्षक का अनुपात तीस अनुपात एक होनी चाहिए। याद रखिएगा दोस्तों, तीस अनुपात एक होनी चाहिए प्राथमिक कक्षाओं में छात्र एवं शिक्षक का अनुपात, अर्थात तीस बच्चों में एक शिक्षक होनी चाहिए, ये याद रखिएगा।
यह जो है धारा 25 के तहत है दोस्तों। पूछा जा सकता है कि छात्र शिक्षक का अनुपात किस धारा के तहत निर्धारित किया गया है, तो वो है धारा 25 के तहत। आरटीई 2009 के अनुसार उच्च प्राथमिक अर्थात मिडिल स्कूल पर उच्च प्राथमिक स्तर पर छात्र एवं शिक्षक का अनुपात कितना होना चाहिए, तो प्राथमिक उच्च प्राथमिक स्तर अर्थात मिडिल स्तर पर 35 बच्चों में एक टीचर की व्यवस्था होनी चाहिए। याद रखिएगा दोस्तों, पैंतीस अनुपात एक में होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। आरटीई 2009 के अनुसार कक्षा एक से आठ तक यदि प्रवेश दिए गए बच्चों की संख्या 200 से अधिक है तो विद्यार्थी एवं शिक्षक का अनुपात चालीस अनुपात एक होगी। यदि कोई विद्यालय में आठवीं तक के, एक से आठवीं तक के कोई विद्यालय में यदि बच्चों की संख्या 200 है तो उस वहाँ पर शिक्षक की व्यवस्था जो होगी चालीस अनुपात एक होगी। याद रखिएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं साथियों, यदि प्राथमिक स्तर पर 150 से अधिक बच्चे हो तो इसके लिए प्रावधान एक प्रधान पाठक, एक प्रधान अध्यापक या प्रधान पाठक और पांच उनके टीचर होंगे, सहयोगी टीचर होंगे। यह इस एक्ट के तहत प्रावधान रखा गया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, शिक्षक के लिए कितने न्यूनतम कार्य दिवस हो सकते हैं या कितने न्यूनतम घंटे कार्य करना है, तो याद रखिएगा आरटीई 2009 के अनुसार शिक्षक के लिए एक सप्ताह में न्यूनतम 45 घंटे अनिवार्य कार्य घंटे होगा। याद रखिएगा दोस्तों, एक एक सप्ताह में 45 घंटे पूछा जा चुका है, कितने एक सप्ताह में न्यूनतम कार्य आ, कार्य जो कार्य घंटे होगा, न्यूनतम कार्य घंटे होगा वो कितनी होगी, तो 45 घंटे याद रखिएगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, आरटीई 2009 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर न्यूनतम शैक्षणिक घंटे एकेडमिक आवर्स व कार्य दिवस कितना होगा, तो पूरे शैक्षणिक जो वर्ष में एक एकेडमिक ईयर की बात करेंगे तो 800 घंटे होगा एक साल में, और उनके जो कार्य दिवस होंगे वो 200। ये भी याद रखिएगा, ये प्राथमिक के लिए है दोस्तों। प्राथमिक स्तर के लिए 800 घंटे, 800 घंटे और 200 दिन एक शिक्षक को अपनी कार्य दिवस देना होगा। 200 घंटे, 800 घंटे और 200 दिन याद रखिएगा। और उच्च प्राथमिक अर्थात मिडिल स्तर के लिए न्यूनतम शैक्षणिक घंटे व कार्य दिवस जो है 1000 घंटे व 220 दिन होगा। याद रखिएगा दोस्तों, जो उच्च प्राथमिक स्तर अर्थात मिडिल स्तर के लिए एक शिक्षक को 1000 घंटे कार्य करना है और 220 कार्य दिवस करना है एक साल में, याद रखिएगा। धारा 26 के तहत किसी विद्यालय में 10% से अधिक शिक्षक पद रिक्त नहीं होना चाहिए, ये भी याद रखिएगा दोस्तों। नोट, इसी धारा के कारण यह अधिनियम राजस्थान में देरी से लागू हुआ था, ये भी याद रखिएगा दोस्तों। और जो वहाँ पर राजस्थान और जम्मू कश्मीर में RTE Act लागू नहीं होने का कारण भी यही है, क्योंकि राजस्थान में शिक्षक की कमी होने के कारण या इसके कारण यहाँ पर बताया गया है। और जम्मू कश्मीर तो वहाँ पर धारा 370 उस समय था, तो धारा 370 के तहत वहाँ का नियम रेगुलेशन जो भी होता है वो अलग चलता है। अब तो 370 धारा हट गया है। तो आगे हम देखते हैं दोस्तों धारा सत्ताईस आरटी 2009 के अकॉर्डिंग शिक्षक को गैर शैक्षणिक कार्यों में नहीं लगाया जा सकता। ये भी शिक्षक के अधिकार में है दोस्तों। धारा 27 के तहत उन्हें गैर शैक्षणिक कार्यों में नहीं लगाया जा सकता, जनगणना, चुनाव, आपदा प्रबंधन को छोड़कर। इसलिए जनगणना में शिक्षक की ड्यूटी लगती है, चुनाव में और आपदा प्रबंधन, इनके अलावा अदर गैर शैक्षणिक कार्यों में उनकी ड्यूटी नहीं लगाई जा सकती। ये धारा 27 में पूरा बताया गया है दोस्तों। आगे देखते हैं धारा 30, प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण करने तक बोर्ड परीक्षाओं का आयोजन नहीं किया जाएगा। जब तक वह बच्चे एक से आठवीं तक पढ़ेगा या पढ़ेगी उनके लिए बोर्ड परीक्षा का आयोजन नहीं किया जाएगा। धारा 31 में देखते हैं दोस्तों, बालक के अधिकारों के हनन के संबंध में शिकायत की प्राप्ति। और धारा तैंतीस में देखते हैं केंद्रीय सलाहकार परिषद का गठन, जो बालक के अधिकारों को सुरक्षा देगी, केंद्रीय सलाहकार परिषद का गठन होगा तैंतीस में। और धारा चौंतीस में राज्य सलाहकार परिषद का गठन, जो बालक के अधिकारों को सुरक्षा देगी, ये है दोस्तों। और धारा पैंतीस से अड़तीस सरकार की धाराएं जिनसे सरकार को अधिकार है कि वह संपूर्ण अधिनियम में परिवर्तन का प्रावधान कर सकती है। इस प्रकार दोस्तों हमने RTE Act का जितने भी महत्वपूर्ण धाराएं हैं उसको समझा, और यह जो धाराएं हैं दोस्तों या RTE Act के तहत जितने भी नियम या कब इनको लागू किया गया, जितने भी इसमें हम इस वीडियो में चर्चा किए हैं या जानकारी को इकट्ठा किए हैं, ये सभी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है एग्जाम के दृष्टि से और जानकारी की दृष्टि से भी। एक शिक्षक को या एक आम जन या अभिभावक को यह जानकारी रखना बहुत ही आवश्यक है दोस्तों। इस प्रकार दोस्तों आज हमने RTE Act 2009 को जाना। आने वाले वीडियो में हम एक नए टॉपिक के साथ फिर से उपस्थित होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल TEACHERSHIP। धन्यवाद साथियों।